राधे राधे दोस्तों, आपका अपने चैनल puja path upay में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, kumhari tataiya जो कि mitti ka ghar बनाती है, इसका घरौंदा banana शुभ है या अशुभ है? और स्पेशली यदि ये आपके घर के मंदिर में यदि अपना घरौंदा रखती है, अपना घर बनाती है, तो ये कैसा होता है? कई लोगों के घरों में ये tataiya घरौंदा मुख्य द्वार पर बना देती है या किचन में बना देती है या कभी-कभी जो भी स्थान छुपा स्थान होता है उस जगह अक्सर कर बनाती है। लेकिन कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जिनके घर के मंदिर में या मूर्तियों के पीछे ये अपना घरौंदा बना देती है, तो ये कैसा माना जाता है? दोस्तों, यदि चैनल पर नए हैं तो फिर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और घंटी का बटन जरूर दबा दीजिएगा और वीडियो यदि आपको अच्छी लगे तो इसको लाइक शेयर भी कर दीजिएगा। तो दोस्तों, यदि आपके घर के मंदिर में इसने अपना घरौंदा रखा है, अपना mitti ka ghar banana प्रारंभ कर दिया है या बना लिया है, तो ये अत्यंत ही शुभ माना जाता है। आपके लिए कुछ अच्छी खुशखबरी होगी, आपके तरक्की के दिन आने वाले होंगे और जो भी परेशानियां पहले से चली आ रही हैं या धन आने में रुकावटें आ रही हैं तो वो शीघ्र अतिशीघ्र ही दूर होने वाली हैं। tataiya को हम लखैरी भी कहते हैं। तो लखैरी जो होती है उसका लक यानी कि लक्ष्मी जी से उसका संबंध जोड़ के देखा जाता है। तो यदि इसने आपके घर के मंदिर में अपना घरौंदा रखा है तो निश्चित रूप से माँ लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर होने वाली है। और यदि ये आपके घर के किचन में बनाती है तो फिर आपके घर में माँ अन्नपूर्णा का आशीर्वाद हो चुका है और सदा ही रहेगा। आपके घर में अन्न धन की कमी कभी भी नहीं होगी। अब बात आती है कि ये घरौंदा उसने बना लिया है तो इसका क्या करें। तो घरौंदा बनाया है तब तक आप बना रहने दीजिए, जब तक कि उसमें से कुछ समय बाद उसमें छेद हो जाएंगे और छेद हो जाएंगे तो जो वो अपने बच्चे रखती है ना तो वो निकल जाएंगे। जब वो निकल जाएं तो आप पानी से धुल करके उनको अलग कर सकती हैं। कच्चा घरौंदा तोड़ने की गलती बिल्कुल भी ना करें। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो फिर मिलेंगे, तब तक के लिए राधे राधे।